हालो अब्रीवन आज हम लोग एक चापनेया चाप्टर रॉयल्टी वो सुरू करते हैं क्या रॉयल्टी जिसे की हिंदी में अधिकार शुल्ट कहते है तो सबसे पहले कि यह रॉयल्टी है क्या तो किसी भी एसेट या प्रोपर्टी को यूज करने के बदने उसके ऑनर को जो पेगए किया जाता है उसे रॉयल्टी करते है तो भाई यहां पे यह भी समझना कि कोई एसेट यह प्रोपर्टी को यूज करने के बदने जो से रेंट भी तो कहते हैं पर दोनों में फर्क है क्या फर्क है तो रॉयल्टी जो है और वह तो वह और प्रोड़क्शन इस quantity में सेल किया जागा, जितने quantity में प्रोडक्शन किया जागा, उसके आधवर पर रोड़ी पेग किया जाएगा, ठीक है, और रेंट जो है, वो टाइम बेस्ट होता है, मतलब इस पेसिफिक टाइम, एक फिक्स्ट पेरियट आप टाइम, उसके लिए ये रेंट पेग किया जाता है, ठीक है, चाहिए वो पर मंत हो, पर ये रो इस तरह से, तो एक तो डिपेंस ये निकल किया है, कि रोड़ी जो है, और दूसरा रेंट जो है, ताइम बेस्ट होता है, और देखते हैं, एक फर्क और दिखेगा, कि रोयल्टी आमतोर पे जो पेग किया जाता है, या फिर, कापी राइट, ये कापी राइट क्या हो गया है, कि जैसे कोई बूख का, सपोज ये, आछांच का जो फाइनिसर अन्सेल एक आउनटिंग का जो बूख है, है SM शुकला का है उसे किसने छापा एंधा सीध भवन फब्लिकेशर ने छापाए तो पब्लिकेशन सहा हूं से साइध भवन जबकि बुक-को लिखने वाला है SM सुखला तो साहित अबावन का से यह बात हुआ होगा कि भाई आपका पर बुक जितना मार्केट पर बिखेगा हम जो छाप कर बेचेंगे तो जितना बुक बिखेगा पर बुक आपको इतना रॉयल्टी पे किया जाएगा तो वह कॉपी राइट लिया है बुक को छापने का क स्क्राइड मॉर्ग हुआ रला पर फिर भूट यहां ऑस जा कि यहिता हैं और यह ज peeled आपकर देख रहेंगैं कि यहां यह इसमाबरो से के प्रम पर जब हैर पी रेंक यह यह इन हो यह इंहां पर अंपर दोन्च सब्रहें टांपर बिर अकं ऐटलाusion तो ठी ऐसं दल्सा ज हुए तो यह दो बड़ा फर्क जो राइल्टी और रेंट में जिससे कि आपको कंफ्यूज नहीं हो य chlorणि थे जाता हुए यह पिअ लिए उसके पेल आइल पर वी फर्क पहला फर्क साइब एस जो है गी किंद ay कि भई इस चैप्टर में कुछ सारे जब शब्द मिलेंगे उसका मतलब क्या है तो सबसे पहले तो हम लोग समझते हैं कि यहां पर जो और है उस ऐसेट का उस प्रोपर्टी का उसको क्या बोलते हैं तो उसको बोलते हैं लैंद्लॉड या लेसर लेंड़ोड या लेसर जो उस एसेट या उस प्रॉपर्टी का मालिक है और जो उस एसेट या प्रॉपर्टी को ले रहा है अपने यूज के लिए उसे क्या बोलते हैं उसे लीज ही बोढ़ते हैं और इन दोनों के बीच में की जो ऐसे क्या कहते हैं उसे कहते हैं इस के में उसे दो प्रोपर्टि के मालिक को लीजी के दौरा उसके यूज के लिए पे किया जा रहा है जिसने अपने यूज के लिए उसके दौरा जो भी अमॉंट उसके मालिक को पे किया रहा है प्रोडक्शन और शेल्स के आधार पर उसे बोलते हैं राइड दूसरा हो गया क्या मिनिमम रेंड यह मिनिमम रेंड कि तो भाई यह तो बताया कि रडिक तुम्हें जितना प्रोड भाइड लेंड-लोट को पे किया जाएगा वो रडिंट है पर कभी आइसा भी हो सकता है कि किससे साल बिल्कुल प्रोडक्शन नहीं हुआ या बिल्कुल सेल लेँगा तो उसे सीदिय में जा होगा यह लेंड-लोड यह अँरी प्रोपर्ट है को आपने आपको शुरक्श्य रखने के लिए एक तैकर देता है कि मिनिमम रेंट कम से काम इतना रुपया परियर हमें आप पे किजिएगा वह मिनिमम रेंट हो गया ठीक है बात समझ में आया है उसके बाद एक तर्म यूज में आता है शौर्ट वर्कींग यह क्या है तो भाई जिससा लीजी के द्वारा जिसने संपति को यूज के लिए लिया उसके द्वारे जो प्रोडक्शन किया गया जो भी ऑपूट हुआ है उसका जो रॉयल्टी जो बन रहा है वह इस मिनिमम रेंट के अमांट से अगर कम है तो जो डिफरेंस है वह क्या है मतलब शॉड़ वर्किंग बराबर मेंट माइनस रोयल्टी अब आगला तरन देखते हैं शॉड़ वर्किंग रिकोट अब यह क्या है तो भाई वह जो शॉड़ वर्किंग हुआ सब पूछ किसे साब मिनिमम रेंट से रोयल्टी कम रहा है उसॉड़ यह तो लेजये का नुक्षान है जिस ने उस्के यूज़ के लिए उसकी साट वर्किंग के कंपनسेट करने का जो मौक्त यह से बोहतना है साट वकिंग इससे लिए सवाल सब इसके बार होता है रे कौब MI कर नो कि अ है कि रिकुपेबल । कि कि यह क्या होता है तो भाई जो एक मौका दिया गया बहलाओ है की आपका कि के अंदर रिकोप कर सकते हैं compensate कर सकते हैं वह समय गुजर जाने के बाद फिर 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 भी शॉट वर्किंग बचा रहे गया तो उसे फिर आगे रिको नहीं किया जा सकता है वह लीजी का पूरा नुक्षान है उसे बोलते हैं अन्रिकोपेबल शॉट वर्किंग थीक है अब बैए का और सब्सक्राइब लोग समझे लेते हैं शर्प्लस सर्प्लस क्या होता है तो बैइ शर्प्लस क्या है यह रोल्टी जाना है और मीनिमम रेट कम है तो यह है है सर्प्लस को यूज कर सकता है अगर यह हैं अब हम लोग जर्णल दिनले देखते हैं दोनों के जूसर के मालिक लेंडलॉड में और ні जूस्थ ने लिस पे लिए यूज्प करने के यलिया है लिजी उसके हुप में तो यहां जेनल उंट्रीज को देश्ट के रिखेरं और वोग्वुट की फोपकील ने ही खोने km तो सबसे पहले रोल्टी ड्यू करने का जो एंट्री होगा तो इसमें तीन इस्तिती बन सकता है मैं और रोल्टी है ना और रोल्टी ड्यू इसमें तीन इस्तिती हो सकता है पहला कि जब रोल्टी मिनिमम्रेड के बराबर करहा है जो मिनिमम्रेड है उतना ही रोल्टी हुआ तो क्या एंट्री हो गार इसलिए कि डिए o इक्वल तू, मिनिमम रेंट, तब क्या अंटरी होगा? तब आंटरी होगा, राल्टी एकांट एविट, राल्टी एकांट एविट, तु, लेंटलोड या लेसर्स, अगर नाम रहेगा जब तू नाम लिखेंड उसका है, जो भी संपत्ली कमाली का नाम रहेगा, एकांट, ठ द्यू, पहला कंडिशन यह दूसरा हो सकता है कि जो राल्टी हुआ है, वो मिनिमम रेंट शे ज्याद है, है ना, तो क्या अंटरी होगा? वैर राल्टी इस मोर दें, मिनिमम रेंट, तो उस इस सिदे में क्या अंटरी होगा? वैर उसमें भी यह अंटरी होना है, राल्टी इस एकांट है विट्ट, तू लाइंडलोर्ड अकांट, यहां भी क्या होगा, सेम दूर्शन देंग, राल्टी दू, और थर्ड कर्टीशन एक हो सकता है, जब रॉयल्टी जो है, जो मिनिमम रेंट है हुआ है, उससे कम हो रहा है, तब तो वहाँ पे शॉट वर्किंग हो रहा है, तो क्या एंट्री? तो एंट्री क्या है, रॉयल्टी, इस लेस दैंग, मिनिमम रेंट, तो एंट्री क्या होगा, तो एंट्री होगा, रॉयल्टी जेकांट डेट, is aişkurgh, जेको इस और सोगने एंट्री क pragmatic, जेक nggak एंट्री कांट मिन侑्त्री में विछ्टी, इस मेजिए कैसा चांट्री, डियों यह यह थीन अलागर इस दित मतलब कि अगर के बराबर है तो वह एंट्री यहां पर हो गया के वह ऑन्रोंकि इंप कॉल लेट टू लांट यो तो रोल्टी के लिए यो इसके बाद ये उसके बाद में करने करने का इक वा अब राटी जो पेखिया जाएगा तो उसके लिए लिए फोट फॉर पैमेंट आफ राल्टी और राच पेक है तो उसमें क्या अट्री योगा तो भाई वैन रास पीज पेड सिंप्ली क्या राथी पेक है तो एंट्री योगा लानलाड एकाउन ड़े वेट लैंड लॉक्ष एकाउंट डेबिट टू बैंक एकाउंट बेंग रोयल्टी पेड ठीक है और दूसरा ही कंडिशन यहां पर हो सकते हैं कि रोयल्टी पेड कर रहे हैं और किसना सब्सक्राइब करने का मौका विला हम रिकूप कर रहे हैं तो उसके लिए का अब यह एंट्री होगा मैं रोयल्टी पेड एंट शॉर्ड वर्किंग रिकूप जब थी रॉयल्टी पेड या गया और या पिलुक्षांट अपीसर उसके वा शॉर्ट पर देखिने कर ले जाए प्लिक्त शॉर्ड वर्किंग तो उसे वे मेक अप किया गया तब क्या एंट्री उल्ड यहा प्रीद左我 य्टियरा अर्ट इमक्यों र्री प्री आभ यजरि किस में प्री स्टाइप लोग्यू baby पेड एंड शार्ट वर्किंग रिकोट तो बहुत यह रोटी को पे करने से लिटर एंडि और यह रोल्टी डू करने का इंट्री थीक है पहले रोल्टी को पे करने का उसके बाद में बारी आता है जो भी रोल्टी हुआ है उसे हर वर्ष के अंद में प्राफिट और लॉस अकॉंट में कर दिया जाता है ट्रांसफर तो उसके लिए के एंट्री है तो उसके लिए एंट्री होता है तीसरा for transfer of royalty to profit and loss account at the end of the family year उसके निख्या करेंगे एंट्री उसके लिए एंट्री करते है इस्टेट्मेंट ऑफ profit and loss account या केवल profit and loss account debit भी दिख सकते हैं debit to royalty जितना royalty हुआ है उससे पियल में कर रहेंगे transfer bring the amount of royalty transferred to P.L. यह है और एंट्री तब होगा जबकि शॉट्वर्किंग रिकुप होने लाइक नहीं रहा जब उस शॉट्वर्किंग को रिकुप करने का मौका खतम नहीं गया तब उस शॉट्वर्किंग को भी पियल में कर दिया जाता है transfer तो उसके लिए अंट्री होगा है चौथ हंट्री फॉर्क्रांसफर और अन्रिकुप्ट शॉट्वर्किंग टू अए टू प्रॉट एस लोसे को जाय गान तुसके लिए क्विल्ट चाहितमें शॉट्वर्किंग उआ तौफितर लेगां थो स्विखत्वेस्ते नहीं ला शेत्में दो शॉट्वर्किंग और कांट बेंग अंडरी को अच्छार्ट वर्की अच्छार्ट ट्रांस्फर्ड तो अभी मैंने जब शुरू किया था तो बताया थे कि दोनों के बुख में दोनों के बुख में जर्णल इंटर्टर्ट्र क्या होते हैं आध्या तो क्या करते हैं और इस पर बेश कुछ एक सवाल में बनाई जिसमें कि लिजी के पुक में जर्णल इंट्री करके देखेंगे और उसके बाद में लैंडन नॉट के बुक में क्या जर्णल इंट्री होंगे वो देखेंगे और उस पर फिर कुछ से क्सवाल झाल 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 झाल